I P L Bharat के लोगों के लिए एक त्योहार की तरह है। इस लीग का मज़ा हर वर्ग के लोग उठाते हैं। भारत के साथ साथ अन्य देशों से भी IPL को बहुत प्यार मिलता है। ये लीग दो हज़ार आठ में शुरू हुआ था और आज तक इस लीग का कुल बारह सीजन खेले जा चुके हैं। तो hello and welcome back, myself Raj, you are watching Stark Fact Hub और आज का वीडियो का टाइटल है twenty interesting facts you didn't know about I P L. Number one, B C C I यानी Board of Control for Cricket in India ने IPL को शुरू करने की घोषणा दो हज़ार सात में की और इसके कुल एक साल बाद दो हज़ार आठ में IPL की शुरुआत हुई। IPL के मास्टरमाइंड ललित मोदी थे और इसलिए दो सीजन तक इन्हें लीग इस लीग का कमिश्नर भी रखा गया, लेकिन बाद में करप्शन के आरोप लगने के कारण उनको सस्पेंड कर दिया गया। नंबर टू, IPL के पहले I C L Indian Cricket League खेला जाता था। इससे ही बी सी सी आई को IPL का आइडिया आया। IPL का पहला मैच अठारह अप्रैल दो हज़ार आठ को KKR और RCB के बीच खेला गया था और ये मैच KKR जीता था। इस तरह IPL का पहला बॉल प्रवीण कुमार ने की थी और उस गेंद का सामना सौरव गांगुली ने किया था। नंबर थ्री, IPL का पहला फोर KKR के लिए खेलते हुए ब्रेंडन मैकलम ने लगाया था और पहला सिक्स भी ब्रेंडन मैकलम ने ही इस मैच में लगाया था। IPL का पहला विकेट जाहिर खान ने लिया था, उन्होंने सौरव गांगुली को आउट किया था। Number four, Deccan Chargers, Gujarat Lions, Kochi Tuskers Kerala, Pune Warriors India और राइजिंग पुणे सुपर जायंट्स एक समय पे IPL की टीम हुआ करती थी, लेकिन अब ये टीम्स IPL का हिस्सा नहीं है। नंबर फाइव, IPL में किसी भी पाकिस्तान के प्लेयर्स को हिस्सा लेने का अधिकार नहीं है। हालांकि जिस वक्त IPL शुरू हुआ था उस समय कई टीमों में पाकिस्तान के प्लेयर्स हुआ करते थे, लेकिन बाद में इस देश के प्लेयर्स को IPL में लेने पर बैन लगा दिया गया। आपका इस रूल के बारे में क्या विचार है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। Number six, Brendon McCullum I P L में शतक मतलब सेंचुरी लगाने वाले पहले बल्लेबाज थे और मनीष पांडे पहले भारतीय बल्लेबाज थे जिन्होंने IPL में शतक लगाया था।
नंबर सेवन, Virat Kohli ने IPL दो हज़ार सोलह में कुल चार शतक बना डाले थे। किसी भी सीजन में एक खिलाड़ी द्वारा बनाए गए ये सबसे ज़्यादा शतक है और Virat Kohli ने इस सीजन सबसे ज़्यादा रन्स बनाकर most runs in one I P L season का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया था। इस सीजन उन्होंने नौ सौ तिहत्तर रन्स का बड़ा स्कोर किया था। नंबर एट, IPL इतिहास में पूर्व क्रिकेटर आदम गिलक्रिस्ट ही एकमात्र खिलाड़ी है जिन्होंने एक ही गेंद फेंकी थी और उस पर उन्हें विकेट भी मिल गया था। नंबर नाइन, CSK यानी चेन्नई सुपर किंग्स ही एकमात्र ऐसी टीम है जिन्होंने अपना कप्तान अभी तक नहीं बदला है। दो हज़ार आठ से ही महेंद्र सिंह धोनी ही CSK का कप्तान रहे हैं और इसके अपोजिट किंग्स इलेवन पंजाब ने हर सीजन अपना कप्तान बदला है। किंग्स इलेवन पंजाब ने बारह बार अपना कप्तान बदला है। नंबर टेन, दो हज़ार पंद्रह के IPL में मैच के दौरान अंपायर ने कायरन पोलार्ड को शांत रहने को कहा था, तो कायरन पोलार्ड अपने मुंह पर टेप बांधकर आ गए थे। नंबर इलेवन, सबसे अधिक जीत का प्रतिशत का रिकॉर्ड CSK के नाम है। CSK ने अब तक एक सौ पैंसठ मैचेस खेले हैं जिनमें से उन्होंने सौ मैच जीते हैं और इस कारण CSK का विनिंग परसेंटेज इकसठ पॉइंट दो आठ का है। और IPL में सबसे ज़्यादा मैचेस जीतने का रिकॉर्ड MI मतलब मुंबई इंडियंस के पास है। उन्होंने IPL में एक सौ सत्तासी मैच खेले हैं और एक सौ सात मतलब एक सौ सात मैच में जीत दर्ज किया है। नंबर ट्वेल्व, सबसे कम जीत का प्रतिशत का रिकॉर्ड पुणे वॉरियर्स इंडिया के नाम है। पुणे वॉरियर्स इंडिया ने छियालीस मैचेस खेले हैं जिनमें से उन्होंने बारह मैचों में ही जीत हासिल की है। और IPL में दिल्ली कैपिटल्स ने सबसे ज़्यादा मैचेस हारने का रिकॉर्ड किया है। उन्होंने अब तक एक सौ सतहत्तर मैचेस खेले हैं जिनमें से वो सत्तानवे मैचेस हार चुके हैं। नंबर थर्टीन, IPL में सिर्फ दो भारतीय खिलाड़ी ही अब तक प्लेयर ऑफ the tournament बन पाए हैं और ये दो खिलाड़ी और कोई नहीं बल्कि सचिन तेंदुलकर और Virat Kohli है। नंबर फोर्टीन, IPL की कुल कीमत पाँच हज़ार पाँच सौ मिलियन यूएस डॉलर है, जो कि भारतीय पैसों में चालीस हज़ार एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए है। और स्टार इंडिया ने board of control for cricket को पाँच सालों तक इसकी ग्लोबल मीडिया राइट्स जैसी डिजिटल और टेलीविज़न राइट्स के लिए सोलह हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए देने का डील किया है।
Number fifteen, I P L में सबसे ज़्यादा रन Virat Kohli ने बनाए हैं, जिनके नाम पाँच हज़ार चार सौ बारह रन है। और IPL में सबसे ज़्यादा विकेट लसित मालिंगा ने लिए हैं, जिनके नाम एक सौ सत्तर विकेट है। नंबर सिक्सटीन, IPL में अब तक सबसे ज़्यादा सिक्सेस Chris Gayle ने लगाए हैं। Chris Gayle ने कुल तीन सौ छब्बीस छक्के लगाए हैं। और IPL में सबसे ज़्यादा फोर्स शिखर धवन ने लगाए हैं। धवन ने कुल पाँच सौ चौबीस चौके लगाए हैं। नंबर सेवनटीन, IPL में सबसे बेस्ट बॉलर का रिकॉर्ड अल्जारी जोसेफ के नाम है, जिन्होंने मात्र बारह रन देकर IPL में छह विकेट हासिल की है, जो उन्हें सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज का रिकॉर्ड देती है। नंबर एटीन, IPL में सबसे फास्टेस्ट सेंचुरी का रिकॉर्ड Chris Gayle के नाम है, जिन्होंने RCB के लिए खेलते हुए पुणे वॉरियर्स के खिलाफ मात्र तीस गेंदों पर ही शतक मतलब सेंचुरी बना डाला था। और यही नहीं, IPL में सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर यानी हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर का रिकॉर्ड भी क्रिस्टोफर हेनरी गेल के ही नाम है। RCB के लिए खेलते हुए Chris Gayle ने पुणे वॉरियर्स के खिलाफ मात्र छियासठ गेंदों पे एक सौ पचहत्तर रन बनाकर ये रिकॉर्ड अपने नाम किया था। नंबर नाइनटीन, IPL में सबसे फास्टेस्ट हाफ सेंचुरी यानी कि सबसे तेज अर्धशतक का रिकॉर्ड के एल राहुल के नाम है, जिन्होंने किंग्स इलेवन पंजाब के लिए खेलते हुए दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ मात्र चौदह गेंदों पर अर्धशतक बना डाला था। नंबर ट्वेंटी, रिटेन किए गए खिलाड़ियों में से IPL के इतिहास में सबसे महंगा खिलाड़ी Virat Kohli है। Virat Kohli को RCB ने दो हज़ार अठारह में सत्रह करोड़ की मोटी रकम में रिटेन किया था। और ऑक्शन में सबसे महंगा बिका जाने वाला खिलाड़ी Yuvraj Singh है, जिन्हें दो हज़ार पंद्रह में दिल्ली कैपिटल्स ने सोलह करोड़ की कीमत में खरीदा था। अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो आपका बहुत बहुत आभार और आपके लिए कुछ और bonus facts. Number one, Mumbai Indians ने अब तक सबसे ज़्यादा बार IPL जीता है। मुंबई इंडियंस ने कुल चार बार IPL चैंपियनशिप जीता है। नंबर टू, IPL का पहला सीजन राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। नंबर थ्री, Chris Gayle ने IPL में लगातार दो साल ऑरेंज कैप जीता है। उन्होंने दो हज़ार ग्यारह और दो हज़ार बारह में ऑरेंज कैप जीता है। Number four, David Warner I P L इतिहास के एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने कुल तीन बार ऑरेंज कैप जीता है। नंबर फाइव, सभी खेलों में से IPL पूरी दुनिया में सिक्स्थ सबसे ज़्यादा देखे जाने वाली लीग है।
तो आज के लिए इतना ही। तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, लाइक करके मेरा उत्साह बढ़ाने के लिए, नीचे कमेंट बॉक्स पर अपने सुझाव देने के लिए और वीडियो को शेयर करने के लिए आप सबका प्रेम पूर्वक दिल की गहराई से धन्यवाद।